इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका की सीरीज़ जारी है और उसी के चलते हुए एक चीज़ देखने को आई कि आपने देखा होगा कि रोहित शर्मा जो सबसे कामयाब कप्तान रहे इस वर्ल्ड कप के अंदर, जिन्होंने 10 लगातार मैचेस जीते, वो कप्तानी नहीं कर रहे थे इस सीरीज़ में इंडिया की और टीम में शामिल भी नहीं थे स्क्वाड में। दूसरी तरफ विराट कोहली की अगर हम बात करें, मतलब दुनिया का सबसे बड़ा ब्रांड जिसने इस वर्ल्ड कप के अंदर सबसे ज़्यादा रन स्कोर किए, वो भी स्क्वाड का हिस्सा नहीं है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो पाकिस्तान की तरफ से जो सबसे बड़े ब्रांड हैं, शाहीन शाह अफरीदी, बाबर आज़म और रिजवान, वो न्यूजीलैंड सीरीज़ के लिए खेलते हुए नज़र आएंगे। अगर हम ये बात करते हैं कि बाबर आज़म और रिजवान को चाहिए कि वो थोड़ा रेस्ट लें, शाहीन शाह अफरीदी थोड़ा रेस्ट लें किसी सीरीज़ के लिए, तो हमारे ही जो लोग हैं वो हमारा गिरबान पकड़ने को आ जाते हैं। भाई उन्होंने प्रूव कर लिया है, उन्होंने इस बात के बारे में बता दिया है कि वो क्या, किस चीज़ के कैपेबल हैं, वो क्या कर सकते हैं। यस, हमने माना कि जो 152 टू 0 था इंडिया के ख़िलाफ़, उसमें सबसे बड़ी वजह बाबर आज़म और रिजवान थे, शाहीन शाह अफरीदी थे। हम मानते हैं, हम क्रेडिट देते हैं, लेकिन हमें भी बैकअप अपने तैयार करने पड़ेंगे। ऐसा ना हो कि जैसे हमने वर्ल्ड कप के अंदर देखा कि इमामुल हक और फ़खर ज़मान जब ओपनिंग कर रहे थे, उसके बाद फ़खर ज़मान टीम से बाहर हुए प्लेइंग 11 से, उसके बाद अब्दुल्ला शफीक को हमें डेब्यू कराना पड़ा, वो भी वर्ल्ड कप के अंदर। वो तो एक अच्छी किस्मत थी कि अब्दुल्ला शफीक ने अच्छा परफॉर्म कर दिया, लेकिन अगर अब्दुल्ला शफीक उस टाइम परफॉर्म नहीं करते तो हम तो कहीं के नहीं रहते। मतलब फिर हम उसी बंदे को गालियाँ दे रहे होते कि आपने अपना बैकअप तैयार नहीं किया। यार हमारे प्लेयर्स के अंदर पोटेंशियल मौजूद है। बाबर रिजवान मुकद्दस गायें नहीं हैं कि आप उन्हें ही खिलाते रहेंगे। आपने मौका देना होगा साइम अयूब को, आपको मौका देना होगा हसीबुल्लाह को, आपको मौका देना होगा साहबजादा फरहान को, आपको मौका देना होगा अब्बास अफरीदी को, आपने मौका देना होगा आमिर जमाल को, क्योंकि उन्होंने प्रूव करना है कि वो किस बेसिस पे सिलेक्ट हुए हैं। ये तो प्रूव कर चुके हैं बाबर, रिजवान और शाहीन कि वो कितने कैपेबल हैं पाकिस्तानी टीम के लिए। मुझे याद है कि बहुत लंबे अरसे से बुमराह जो थे इंडिया के इंजर्ड थे और बुमराह डायरेक्ट वर्ल्ड कप खेलने के लिए आए। क्यों? क्योंकि उनकी मैनेजमेंट ने इस बात को रखा कि हमारा जो मेन बॉलर है वो बुमराह है। बुमराह जब हमें अवेलेबल होगा हम बुमराह को खिलाएंगे बड़ी बड़े मैचेस के अंदर। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो शाहीन शाह अफरीदी को तो रगड़ दिया गया। हाँ, हर सीरीज़ खिलाए जा रहे हैं, हर सीरीज़ खिलाए जा रहे हैं। उस बंदे की जितनी कैपेबिलिटी थी उससे ज़्यादा हमने खिला लिया है। यार रेस्ट मांगता है बंदा। अब वो Test series खेल रहे हैं, Test series के बाद वो पीएसएल खेलेंगे, पीएसएल के बाद वो इंग्लैंड जाना है, इंग्लैंड के अंदर उन्होंने टी ट्वेंटी की सीरीज़ खेलनी है, आयरलैंड में खेलनी है, नीदरलैंड के अंदर खेलनी है, उसके बाद जो है उन्होंने वर्ल्ड कप खेलना है। इतने सारे मैचेस आप देंगे तो बंदा हमारा इंजर्ड ही होगा। ये जो बेंच स्ट्रेंथ की बात होती है, बेंच स्ट्रेंथ की बात इसीलिए ही होती है कि अल्लाह ना करे अगर आपका कोई बंदा मेन मैच से पहले इंजर्ड हो जाए तो आपके पास इतनी स्ट्रॉन्ग बेंच हो कि आप उसका रद्दोबदल ला सकें। अब आपके सामने ही है कि बाबर आज़म बहुत बहुत अच्छे प्लेयर हैं, अल्लाह ना करे अगर वो किसी वर्ल्ड कप के मैच में इंजर्ड हो जाए तो आप उसका बैकअप किसको रखेंगे? अल्लाह ना करे रिजवान इंजर्ड हो जाए तो आप उसका बैकअप किसको रखेंगे? आपको इस सीरीज़ में मोहम्मद हारिस को रखना चाहिए था, आपने मोहम्मद हारिस को ही बाहर कर दिया, बल्कि आपको चाहिए था आप मोहम्मद हारिस को ही भेजें रिजवान की जगह। क्यों उन्नीस टी ट्वेंटी मैचेस पड़े हैं यार आपके पास, तो आप क्यों नहीं अपने बेंच स्ट्रेंथ को मजबूत करने के बारे में सोच रहे? आपको चाहिए था कि आप जो अपने बॉलर्स हैं जिसमें यंग सेंसेशनल्स बहुत सारे हैं उनको ही मौका दें। भाई शाहीन शाह अफरीदी का सबसे बड़ा इम्तिहान होने वाला है ये। अब बहुत से लोग आएंगे बोलेंगे हमने मौका दे दे तो लिया था अफगानिस्तान सीरीज़ के अंदर। यार अफगानिस्तान सीरीज़ के दो मैचेस जो शुरू के थे उसकी पिचेस के बारे में तो आप मालूम करें। तीसरे मैच में पाकिस्तान ने क्या करके दिखाया फिर, और इन्हीं यंग्स बच्चों ने खेला था सारे। तो इस चीज़ से हमें हटना होगा और हमें देखना होगा कि हमने अपनी बेंच को किस तरीके से मजबूत करना है। मैनेजमेंट को अपने प्लेयर्स को मजबूत बनाना होगा, उस बात पर लाना होगा कि आप ही हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी हैं। ये जो प्लेयर्स हम खिला रहे हैं ये हमारी बेंच के लिए है, ये आपके फ़ायदे के लिए ही है, पाकिस्तान के फ़ायदे के लिए है।